हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने वाली हूँ हेल्दी kabab. बेसिकली आज मैं बनाऊंगी chana kabab और इस kabab को बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं है और ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। तो जब भी आपका कुछ खाने का मन करे आप ये kabab बना के ट्राई करिएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, तो हमारे घर में जो बड़े बुज़ुर्ग हैं वो भी इसको खा सकते हैं। अक्सर उनका खाने का मन तो करता है, लेकिन क्योंकि उनके लगता है मुंह में वो खा नहीं पाते हैं, तो इसलिए वो नहीं खाते हैं। तो आप ये रेसिपी ट्राई करिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चने चाहिए होंगे, जिसको मैंने रात में भिगो के रख दिया था। अब इनको बॉईल कर लेंगे अच्छे से। बॉईल करने के बाद हमें मैश करना है। तो मेरे पास मैशर है और मैशर की मदद से मैं इस तरह से मैश कर रही हूँ। आप चाहो तो ब्लेंड भी कर सकते हो, लेकिन अगर आप ब्लेंड करोगे तो वो बिल्कुल बारीक हो जाएगा। उतना बारीक हमें नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा सा चाहिए कि दरदरा सा ये रहे तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में, पर आप चाहो तो ब्लेंड भी कर सकते हो। तो आप देख पा रहे होगे कुछ कुछ चने पूरे ऐसे ही हैं जिनको मैंने ब्लेंड नहीं भी किया है। ट्रस्ट मी ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब हमें सेकंड इंग्रेडिएंट चाहिए होगा अरारोट। तो अरारोट यहाँ पे सिर्फ बाइंडिंग का काम करेगा। आप चाहो तो बेसन भी ऐड कर सकते हो, पर मुझे बेसन का टेस्ट उतना ज़्यादा नहीं पसंद है, इसीलिए मैंने अरारोट ऐड किया है। और थोड़ा सा नमक ऐड करके तीनों ही इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपको एक शेप देनी होगी। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि ये जो आप बना रहे हो, इस, इस kabab को बनाने का जो डो है वो थोड़ा सा सख्त है, आपके kabab नहीं बन रहे हैं, तो आप इसमें वन टीस्पून पानी भी ऐड कर सकते हो। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, वन टीस्पून ऐड कर, कर सकते हो। वैसे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि चने में ऑलरेडी थोड़ा सा पानी रहता है जब हम इनको बॉईल कर लेते हैं उसके बाद, लेकिन अगर फिर भी आपको दिक्कत आ रही है तो आप वन टीस्पून पानी ऐड कर सकते हो। तो मैं कुछ इस तरह की शेप दे रही हूँ। आप कोई भी गोल या जैसे भी आपको पसंद है आप शेप इजीली बना पा रहे हो, कोई भी शेप आप दे सकते हो। तो मैंने कुछ इस तरह की शेप आपको दिखा रही हूँ, मैं कुछ ऐसे मैंने बनाया है। तो सारे ही kabab मैं इस तरह से सबसे पहले रेडी कर लूँगी, तब हम इनको फ्राई करेंगे। तो हमें इनको फ्राई करना है, सैलो फ्राई करूँगी बेसिकली, बहुत ज़्यादा ऑयल हमें नहीं चाहिए होगा। तो सबसे पहले सारे kabab बन के रेडी कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, kabab तैयार हो चुके हैं। चलिए अब इनको शैलो फ्राई कर लेते हैं। मैं एक बार आपको थिकनेस दिखा देती हूँ। बहुत ज़्यादा मोटे नहीं रखने हैं क्योंकि अगर ज़्यादा मोटे रखोगे तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो मैंने लिया है पैन। जब ऑयल गर्म हो जाएगा, ऑयल डालने के बाद जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब सारे kabab को इसी तरह से असेंबल कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे सभी को गोल गोल घुमाते हुए हमें फ्राई कर लेना है चारों तरफ से, क्योंकि इस तरह की शेप है तो आपको चारों तरफ से अच्छी तरह से इनको फ्राई कर लेना है। साथ ही इसमें ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला और काला नमक भी डाल देंगे। आप ज़रूर फ्राई करते में ही डालिएगा, तब ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि वो भी आपस में मिल जाता है नहीं kabab पे। तो इस तरह से आप ट्राई कर सकते हो। मैं हाथों से ही आप देख पा रहे हो टर्न कर रही हूँ। मैंने किसी भी स्पैचुला का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट हो चुकी हूँ। एनीवेज, तो थोड़ा सा चाट मसाला, काला नमक आप ज़रूर डालना और चाट मसाला थोड़ा ज़्यादा सा डालना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैंने इस kabab को सर्व किया था टोमेटो चटनी के साथ, जो मोमोज़ के साथ हम खाते हैं उसके साथ, तो इसका स्वाद इतना ज़्यादा अमेजिंग आता है। आप एक बार ज़रूर मेरे कहने पर ट्राई करिएगा। तो kabab बनके तैयार हैं, आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। आप भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब मैं मिलूंगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।